नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। CKYC update करने के लिए बार बार मेल आ रहा होगा, पर यदि उसको इग्नोर किया, अपडेट नहीं किया तो कुछ लोगों का अकाउंट बंद हो गया होगा। जिनका अकाउंट बंद हो गया होगा वो फॉर्म मुझे व्हाट्सअप करेंगे, मैं अपलोड करूंगा तो वो सबमिट हो जाएगा, क्योंकि अकाउंट ही ब्लॉक हो गया तो आप कैसे करेंगे वो चीज़। तो एनजे की वेबसाइट पे जब आप जाएंगे ऑनलाइन रिक्वेस्ट सबमिशन में CKYC रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ पे मिलता है। इस फॉर्म को जब आप ओपन करेंगे, इसको भरने के बाद एक फोटो चिपकाएंगे और ऊपर में आपको कुछ भी मेंशन नहीं करना है। पर्सनल डिटेल्स में आप अपना नाम लिखेंगे, जैसे राजू कुमार चौधरी, उसके बाद फादर का नाम लिखेंगे, first name, middle name, last name. उसके बाद अपना वोटर कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस पे जो एड्रेस है वो यहाँ पे मेंशन करेंगे। फिर इस प्रिंट आउट को आप यहाँ पे ऑनलाइन सबमिट कर देंगे। पर ये ऑनलाइन सबमिट वही लोग कर सकते हैं जिनका आईडी पासवर्ड अभी चल रहा है, जिनका ब्लॉक हो चुका है ऑलरेडी, उनको ये फॉर्म फिल करके मुझे व्हाट्सअप करना है, मैं ऑनलाइन सिस्टम में अपडेट करूंगा। उसके बाद आपको मेल पे एक लिंक जाएगा, उस लिंक को ओटीपी से वेरीफाई करेंगे तो आपका CKYC रजिस्टर हो जाएगा। तो जिन्होंने भी CKYC update नहीं किया है, इसको ऑनलाइन आप इमीडिएट कर लीजिए, नहीं तो आईडी पासवर्ड ब्लॉक हो जाएगा रेगुलेटर की तरफ से। एनजे ऐसा करना नहीं चाहता है, मैं ऐसा करना नहीं चाहता हूं। ये रेगुलेटर का आदेश है कि CKYC सबमिट करना है तो करना है। आपको CKYC के रिलेटेड कोई हेल्प चाहिए तो मेरे नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thank you so much.